पेट्रोल डीजल के वह लिए पेट्रोल डीजल के विरोध में अखिल भारती राष्टी कॉंग्रेस क्या हुआन पर आज भारत बन का मिला जुला सर बिलाईगर विधान सभा में देखने को मिला ब्लॉक कॉंग्रेस कमेटी बिलाईगर के अध्यक्षन एमी चंद के शरवानी के नैत्रित में आज नगर भटगाओं के बस स्टेंड में कॉंग्रेस कारेकरता गर्ण उपस्थित हुए जहां नगर के वेपारियों को भारत बन का समर्थन करने की आगरह किया गया जहां नगर के वेपारियों ने भारत बन पुन समर्थन दिया हालाकि वहीं ब्लॉक मुख्याले बिलाईगर में तथा सरसीवा में कॉंग्रेस का भारत बंद नगन रहे वही कॉंग्रेसियों ने पेट्रोल डीजल की वृध्धी दर्ग के विरोध में मोधी सरकार पर जमकर निशान असाधा और एन एन नीूस के लिए बिलाईगर से चीफ एडिटर की रिपोर्ट कॉंग्रेस कमेटी के निद्रेश कमेटी के अधिसानुसार पूरे भारत बन का आवहान हुआ है और आज बढ़ाओं के वियापारी और इतने भी लोग हैं समयों अपनी दुपाने बन के लिए और तेंद्र सरकार के खिलाब या आवाज उठाई जा रही है कि प्रति दिन दीजल, पेट्रोल, कैस, कारेट प्राये जा रहे हैं जब इसके पहले जब मर्मोहन सिंह की सरकार थी तो साट रूपे पेट्रोल हुआ सब यहीं लोग उनका पुटला दहन किया थे आज हम इनका क्या दहन करें यह स्वयव मोदी जी बताए साथ ही मोदी जी ने किनावक पहले बोले थे कि मैं प्रति किसानों को 50,000,000 रुपए उनके खाटे में डालूंगा लेकिल आज तक एक भी किसानों के खाटे में एक रुपए नहीं डाले और नहीं डाल सकते वहीं दूसरी और देखा गया रहा है कि बिलाइगर और आपके ये सर्चों में समर्थन नहीं मिली है सर्चों में हम लोगों किला पारवाही के तारण समर्थन हम नहीं ले पाए इसके लिए हम वहम गुथी अभात बंद को ले करके हमारे मतलब कि पूरा भारत भारत की बात को मानते हुए पूरा मतलब की हुए है इसके उपरान्ट में ये जिपनी भी मतलब कारे कर रहे हैं, रात दिन खाली मतलब पर टोल का क्रीमाद, देल का क्रीमाद, डीजल का क्रीमाद ये सब भढ़ारा हैं इसलिए द्रस्त हो गए हैं पूरा छेत्री आग्मी लोग कि आज डिजल पे टोल या खाने का तेल या कोई विश्पधार्थी के लिए बहुत परिशानी जा रहा है आज महगाई कम करने की वादा किये थे सो दिन के अंतरगर महगाई कम करने बोले थे लेकिन आज तक महगाई कम नहीं हुआ अच्छे दिन का सपना देखा रहा है लेकिन आज अच्छे दिन को देखने को मिल नहीं रहा है ना किसान मजदूरों को तरीका से बोनस मिल रहा है न और ये मसीन वगेरा से ना करवाएं यही सोच करके हम लोग अरफ बन का हुआ है